स्टैगरिंग नंबर बता रहा हूँ, दुनिया की सत्तर परसेंट खेती जानवरों का खाना उगाने के लिए की जाती है। सत्तर परसेंट खेती, और सिर्फ़ तीस परसेंट खेती में इंसानों के लिए खाना उगाया जाता है, आठ बिलियन इंसानों के लिए। ये नंबर कौन है, कोई पढ़ के बता सकता है क्या? मैथ्स का टेस्ट हो रहा है आपका। हमारी पॉपुलेशन कितनी है? आठ बिलियन, ये है अस्सी बिलियन। हमारी पॉपुलेशन है आठ सौ करोड़, ये है आठ हज़ार करोड़। ये नंबर है उन जानवरों को जो हम हर साल मार के खा जाते हैं। एट थाउज़ेंड करोड़ एनिमल्स। मुर्गा, बकरा, गाय, भैंस, सब। इसमें मेजोरिटी चिकन होते हैं, सेवेंटी टू हंड्रेड करोड़ वो होते हैं आपके चिकन होते हैं इसमें। तो इतने सारे जानवर जो हम खाते हैं उनके लिए खाना कहाँ से आता है? आठ हज़ार करोड़ जानवर। सेवेंटी परसेंट खाना जो हम खाना उगाते हैं वो इन जानवरों को खिलाया जाता है। और इनसे हमें कैलोरी कितनी मिलती है? कोई गेस करो नंबर, आपको कुछ आइडिया हो कितनी कैलोरी मिलती है? अठारह परसेंट। मतलब हम सत्तर परसेंट जमीन यूज करके इन जानवरों को पैदा करके इनकी लाइफ स्लेवरी में और कंफाइनमेंट में रख के 18 परसेंट कैलोरी डिराइव डिराइव करते हैं। एट what cost? अपने जंगल काट के one third of the water use होता है इनको ब्रीड करने में और ग्रो करने में। One third of the fresh water जो ड्रिंक कर सकते हैं हम। दुनिया अपनी, अपने पूरे वाटर में कितना ड्रिंकेबल वाटर है हमारे यहाँ? One percent, right. Seventy percent तो हम पी नहीं सकते, दो हमारा प्लानट सेवेंटी परसेंट वाटर है, सेवेंटी परसेंट पानी हम कंज्यूम ही नहीं कर सकते, सिर्फ वन परसेंट यूज करते हैं। उसमें वन परसेंट में वन थर्ड वाटर इन जानवरों को ब्रेस करने में, उनका खाना उगाने में यूज किया जाता है। तो अगर आपके यहाँ कोई भूखा सो रहा है तो उसका कारण यह है कि कोई चिकन खा रहा है, उसका चिकन के लिए उसने चार किलो अनाज खिलाया उसको, तब जाके वो इतना मोटा हुआ। और एक किलो अनाज, एक किलो चिकन में कितने लोग खा सकते हैं? एक किलो चिकन में आप लोग खाते हो कई लोग चिकन कितने खा सकते हैं? तीन जने, तीन जने, राइट, ठीक है, that's correct, that's correct, that's correct. और उसको चिकन को कितना अनाज खिलाना पड़ता है उसको मोटा करने के लिए? फोर के जी। चार किलो कॉर्न में कितने लोग खाना खा लेंगे? चार किलो ग्रेन्स में कितने लोग खाना खा लेंगे? दस बीस खा लेंगे। तो ये इनजस्टिस है कि नहीं है? जब हमारे पास दुनिया में इंसानों को खिलाने के लिए खाना नहीं है तो हम जानवरों को ब्रीड करके उनकी जिंदगी नरक बना के उनको खा रहे हैं, अपने जंगल डिस्ट्रॉय करके। ये कौन सबसे इंटेलिजेंट स्पीसीज ही कर सकता है प्लानिट का, राइट?